इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Nutraport सैंतीस दशमलव पाँच मिलीग्राम टैबलेट का इस्तेमाल डिप्रेशन और एंग्जाइटी डिसऑर्डर के इलाज में किया जाता है। यह मस्तिष्क में एंग्जाइटी के लक्षणों जैसे कि चिड़चिड़ापन, बेचैनी, एकाग्रता में कमी, थकान, पसीना आना, हृदय गति बढ़ना और अवांछित विचार आना या दिमाग में बातें घूमते रहना आदि का कारण बनने वाले केमिकल्स में बदलाव करता है। Nutraport सैंतीस दशमलव पाँच मिलीग्राम टैबलेट को खाने के साथ लेना चाहिए। ब्लड में दवा के समान स्तर को बनाए रखने के लिए इसे प्रतिदिन एक निश्चित समय पर लेने की सलाह दी जाती है। अगर आप किसी भी खुराक को लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि इससे आपके लक्षण और अधिक खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, अनिद्रा यानी कि नींद में कठिनाई, भूख में कमी, चिंता, कब्ज, ज़्यादा पसीना निकलना और यौन रोग शामिल हैं। इससे चक्कर और नींद आने की समस्या हो सकती है, इसलिए गाड़ी चलाना या ऐसा कोई काम न करें जिसमें बहुत ध्यान या एकाग्रता की ज़रूरत हो, जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आप पर कैसा असर डालती है। हालांकि ये साइड इफ़ेक्ट अस्थायी होते हैं और आमतौर पर कुछ समय में अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर ये कम नहीं होते हैं या आपको परेशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। यदि आपको किडनी, हृदय, लिवर की कोई समस्या है या दौरे यानी कि एपिलेप्सी या फिट का इतिहास है तो Nutraport सैंतीस दशमलव पाँच मिलीग्राम टैबलेट लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करें। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार आने के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।